हलो केट्स, हाव आ यू, गीड मॉर्णिंग ओल ओफ यू स्वी सत्यप्रकास इंग्लिस मेडियम स्कूल बारा ओनलाइन डेक्चर मां आपनों फरिते श्वागत चे हमारा आज का सब्जेक है जीके, जीके यानी जन्रल नोलेज जन्रल नोलेज में हमारा फर्स चेप्टर है, माई, बोडी, फैक्ट्स मतलि हमारे शरीर के जो फैक्ट्स है, हुआ नाव, लुक अट इस पिक्चर, इस पिक्चर को देखो, इस पिक्चर में क्या है 5 सेंस ओर्गन्स जो हम पहले भी बड़ चुके है, how many सेंस ओर्गन्स we have? 5 नोल, इर्स, स्कीन, तंग और आइस मतलब हम आइस से देख सकते, तंग से टेस्ट करते, स्कीन से फील कर सकते, इर से सुन सकते और नोल से हम स्मेल कर सकते आज तक हमने जो सीखा है वो बस इतना है सीखा है कि we have five sense organs और यह उसका work है आज हम जीके में उससे थोड़ी ज्यादा सीखेंगे जो हमारे body के facts क्या है वो हम दिखेंगे चल लो, now, read this, read Our body is a wonderful machine हमारा body है, वो एक machine type का work करता है Let me tell you some of the, with some facts about our sense organs Let me tell you some of, मतलब आप मुझे के सकते हो कि हमारे body में बस हमें इतने पता है कि we have 32 teeth in our mouth हमारे मुँ में 32 teeth है, right इससे आगे मैं कुछ पता होता है We have two eyes, one nose, two ears, इतना पता है लेकिन उसके अंदर के जो facts है, वो क्या है चल लो, now topic one Our nose can identify and remembers 50,000 different scans हमारा nose है, वो कितनी टाइप की smell कर सकता है different different type की, 50,000 second, nose and ears never stop growing they always grow throughout our life हमारा जो nose और ears है, वो never stop growing मतलब वो growing, कपी उसका जो grow है वो stop नहीं होता है वो continuously grow कता है, लेकिन ऐसा नहीं है कि हमारा nose बड़ा बड़ा होता जा रहा है और हाती जैसे कान हम जैसे बड़े हो गए तो हमारे ears भी हाती जैसे हो गए इसा नहीं, लेकिन अंदर के जो बाड़ से वो कभी stop नहीं होते आपने कभी सुना है कि एक मिनिट के लिए आपका ear से वो बंद हो गया आपने देखा कभी आपकी nose ने सांस लेना बंद के लिए बस चस पाइब मिनिट के लिए लेकिन वो अपना वर्क है वो continuously रखता है कभी भी stop नहीं होता ते ओल्वेस ग्रोथ हो आउट अवर लाइव जब तक हम जिन्दा है तब तक हमारे ए पाट्स तो चलता ही रहेगा nose और ears अवर स्कीन इस दे लार्जेस्ट ओर्गन्स इन अवर बोडी हमारे बोडी का जो लार्जेस्ट ओर्गन्स है वो कोंसा है skin क्योंकि हमारी बोडे से सर से लेके पाट तक पूरा जो हमारा बोडी है जो हमारे बोन्स है वो किसे ढखे हुए skin से तो skincare है वो हमारा लार्जेस्ट ओर्गन्स है number four our tongue is one of the strongest muscles in our body and is able to heal from injured more quickly than other parts of our body हमारे बोडी में जो टंग है वो एक मसल से हमारे टंग है वो उसमें कुछ उसमें अंदर बोंस नहीं है वो एक मसल से लेकिन वो इतना स्ट्रोंग है कि सबसे ज्यादा जिसमें जीब में हमारे कुछ भी इंजड हुआ तो quickly मतलब फटा फट से उसकी recovery हो जाती है Number 5 Our eyes can differentially about 10 million different colors हमारी eyes है वो कितने types के 10 million type के जो difference color है वो हमारी eyes है पेचन सकती है Number 6 We spend nearly 10% of our waking hours with our eyes closed while blinking हमारी eyes है वो दिन में कितनी बार blinking होती है कितने पेकिंग अवर्स के 10% इतनी पेकिंग अवर्स के 10% हमारी eyes blinking होती है हम एसे पूरे दिन तो एसे आखे फाड़ फाड़ के नहीं दे सकती है blinking है मतलब जब हमारी eyes open और close बार बार होती है उसको ब्लिंकिंग बोलते है नबर सेवन इफ यूमन आइज वेर डिजिटल केमरा इट वूड हेव 576 मेगापिक्सल्स हमारी जो यूमन की आईज से गूर्ड ने उसमें केमरा फिट किया हो है कितने दुर दूर तक है वो हमें कितना only ंस खेयर डिखाइन इस न इसको नमबर नहीं होती है उसको उसके नंबर होती है उसके इसको ऑदिखाइने लेकिन गोड ने हमें हमारी mm प्राफनी आईस में 576 मेगापिक्सल केमरा रख दिया है जो आप mobile में सुना होगा अपने camera कितने megapixel का है आता है 2.5 आता है 3.5 आता है लेकिन हमारी eyes में 576 megapixel camera है चिल्डरन्स से ज्यादा कुछ भी noise यानि आवाज भेचान सकते हैं चिल्डरन्स से ज्यादा तो चिल्डरन्स है उसमें noise मतलब आवाज सुनने की ताकाद ज्यादा होती है मतलब वो लोग छोटे बच्चे को जल्दी पता चल जाता है कि यह किसकी आवाज है 9. Having excess body hair indicates once higher level of intellect मतलब हमारी body में कितने sense organs है 5 sense organs है वो इसके details में आज हमने देखा तो आपको ए रीड करना है और उसको याद रखना है यह जो छोटे छोटे जो point है वो आपको याद रखने है और उसको बार बार रीड करते जाना है अके थैंक यू